नमस्कार class 9 exercise 2.5 question number 14 है वास्तव में घनों का परिकलन किये बिना निम्ण में से परतेक का मान ग्याद कीज़े यानि कि हमें इसका cube निकालके इसका cube निकालके और इसका cube निकालके इनको plus नहीं करना है हमें किसे और तरीके से कोई सरस्वमिका यूज़ करके इन्हें हल करना है तो सबसे पहले इन कोशनों में बचो हमारे पास जा फार्मुला है वो है AQ प्लस BQ प्लस EQ उस फार्मुले का हम यूज़ करेंगे यहाँ पर ठीक हैं लेकिन उससे पहले आप इस कोशन को यदि ध्यान से देखे तो आपको समझ आएगा कुछ यह साथ यह पांच साथ प्लस पांच बारा और यह माइनस बारा इसका मतलब यदि तीनों को प्लस करने तो जीरो आता है यानि A प्लस B प्लस C जीरो के ब्राबर है इसी चीज़ को मैं यूज करने जा रहा हूँ क्योंकि आपने अभी कोश्चन नमबर 13 में यह पड़ा है कि यदि X प्लस Y प्लस Z जीरो के ब्राबर हो तो X क्यूब प्लस Y क्यूब प्लस Z क्यूब किसके ब्राबर होता है 3XY Z के ब्राबर होता है इसी सरफ समिका का मैं यहां यूस करूंगे हम देख पा रहे हैं की –12 प्लस 7 प्लस 5 A प्लस B प्लस C यानि X प्लस Y प्लस Z किसके बड़ाबर है минus 12 7 5 12 12-12 0 है तो माइनस बारा का होल क्यूब प्लस साथ का होल क्यूब प्लस पांच का होल क्यूब X क्यूब प्लस Y क्यूब प्लस Z क्यूब किसके बराबर होगा 3 इंटू X X कितना है माइनस बारा इंटू Y Y कितना है साथ इंटू Z Z कितना है 5 यानि कि इनका क्यूबों को प्लस करना है तो क्या करें हम 3xyz निकाल दे अब हमें इसे हल करना है सिरुफ ये वराबर होगा ध्यान से देखना जो मैं करने जा रहा हूँ ज़रूरी नहीं कि इनको गुना करके देखो 12 इंटू 5, 12 पांजे कितना हो गया 60 तीन गुना साथ इक्किस तो साथ को इक्किस से गुना कर दो 12 पंजे साथ तीन साथ इक्किस को साथ से गुना कर दो एक इंटू 0, 0 एक इंटू 6, 6 दो इंटू 0, 0 दो चिके 12 तो यह आ गया 0, 6 में 0 प्लस किया 6, 2, 1 यह आ गया 1260 ठीक है बच्चों तो यह हमार पास आ गया 1260 साथ में निशान देखो प्लस इंटू माइनस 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 इंटू प्लस प्लस माइनस माइनस इंटू प्लस माइनस तो यह जो माइनस 1260 है यह क्या आ गया माइनस 12 क्यूब प्लस 7 क्यूब प्लस 5 क्यूब का माना गया माइनस 1260 ठीक है बच्चों आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा समझ आया होगा ठीक है इसको ध्यान से देखे सिंपल सी बात है कि यदि x क्यूब प्लस y क्यूब प्लस z निकालना है z क्यूब निकालना है तो पहले देखो कि क्या x प्लस y प्लस z 0 के बराबर आ रहा है यदि आ रहा है तो x क्यूब प्लस y क्यूब प्लस z क्यूब का फार्मूला हो जाता है 3xyz उसी को हमने आगे हल करती है यह वीडियो समझ आया तो इसको लाइक जरूर करना धन्यवाद